हिमाचल और गुजरात दोनों जगे भारतिय जनता पार्टी सरकार बना रही है और फिर एक बार हम विज़ाई होकर बार आए हैं मैं सबसे पहले गुजरात और हिमाचल की जनता को भारतिय जनता पार्टी के करोड़ों कारेकरता की और से और मेरी और से रदय पुर्वा धन्यवाद भी देना चाहता हूं और अभिनंदन भी करना चाहता हूं कि मोदी जीत की विकास की यात्रा में उन्होंने अपना भरोसा जताया है और फिर एक बार गुजरात में हमें सेवा करने का मौका दिया है हिमाचल में हमें विकास की यात्रा में जूडने के लिए मौका दिया है यह जीत भारतिय जन्ता पार्टी के करोडो कारेकरता के अथाव परिश्रम की जीत है यह जीत प्रधान मंत्री जी की नितियों की और जो भारतिय जन्ता पार्टी की केंडर सरकार है उसके गरीब लक्सी कारेकरम है इसकी जीत है नित्रो ये जीत वन्सवाद, जातिवाद और तुर्ष्टी करण के उपर विकासवाद की जीत है, पोलिटिक्स अब पर्फरमंस की जीत है जब से नरे लवाई इस देश के प्रधानमंत्री बने हैं, देश की रादनिती से ये तीन नासूर जो देश के लोकतंत्रपक दूसर प्रभाव डालते थे एक जातिवाद, दूसरा वन्सवाद और तीसरा वोट बेंक के लिए तुरुष्टी करण तीनों नासूरों को देश की रादनिती से मुक्त करने का एक प्रयास कर रहे थे और उत्तरप्रदेश के बाद अब गुजरात के चुनाओं ने ये सिद्ध कर दिया है कि देश का लोकतंत्रप अब लगबग लगबग ये तीनों नासूरों से मुक्त होकर politics of performance के नए एरा के अंदर enter हो रहा है जो perform करेगा, जो विकास करेगा, जो जनाकांसाओ की पूर्ती करेगा उसी को लोगतंत्र के अंदर जीत मिलेगी तो मैं मानता हूँ कि मोदी जी के नेत्रूत में आजादी के 70 साल के बाद हमारा एक लोगतंत्र करवट बदल रहा है और एक नए एरा में, नए यूग में हमारा लोगतंत्र प्रवेश कर रहा है और इसका संपून स्रे समगर देश में अब तक जितने चुनाव आए और सभी राजयों की जनताओं को भी हम देना चाहेंगे और भारतीय जनता पार्टी के करोडो कारिकरता जो मोदी जी के नेतूत में अहधरनी परिस्रम कर रहे हैं उनको भी पार्टी देना चाहेगी जहां तक गुजरात का सवाल है गुजरात में 1990 से भारतिय जनता पार्टी चाहे वो लोक सभा का चुना हो चाहे विदान सभा का हो कभी नहीं हारी लगातार हम छट्थी बार वहाँ पर सरकार बनाने जा रहे हैं हमारा बहुत प्रतिसत 2012 के मुकाबले गुजरात के अंदर बढ़ा है 2012 में भारतिय जनता पार्टी को 47.85% वोर्ट मिला था और 2017 में अभी तक के जो आंकडे है उससे 49.10% वोर्ट मिला है इसका मतलब होता है इतने घोर जातिवादी प्रचार के बाद भी भारतिय जनता पार्टी के जन समर्थन में 1.25% की वृद्धी हुई है यह बहुत बड़ी उपलब्दी है और भारतिय जनता पार्टी के प्रति गुजरात की जनता का जो विश्वास है इसकी यह ध्योतक है गुजरात के चुनाओं में कॉंग्रेस पार्टी के द्वारा जिस प्रकार से मुद्धों को मुद्धों से भटक कर पूरे चुनाओं को जातिवाद की दिसा में ले जाने का प्रयास किया गया पूरे गुजरात को जिस तरसे जातिवादी की आग में जोंकने का प्रयास किया गया गुजरात की जनता ने उसको विफल बनाया है उसका भारतिय जनता पार्टी के सभी कारेकरताओं को बहुत आनंद है एक ब्रांती फिला कर मुद्दों से भटका कर जो प्रयास हुआ था उसका नतिजा आया है कि कॉंग्रेस के सभी प्रमुख नेता हारे हैं चाहे वो सक्ति सिंग जी हो चाहे वो तुशार चोदरी हो चाहे सिधार्थ पतेल हो चाहे वो अर्जुन भाई मोडवाडिया हो सारे प्रमुख नेता चुनाव में हारे हैं एक कॉंग्रेस के नेत्रुतों ने जो आउट्सोर्सिंग से चुनाव लड़ने का एक प्रयास किया था इसका नतिजा है और आप अगर ध्यान से कॉंग्रेस का गोशना पत्र भी देखे होंगे तो जिस राज्य की टोटल रेव सक्तर हजार की रेवेन्यू के सामने एक लाख बीस हजार करोड के प्रोमिस दिये थे फिर भी गुजरात की जनता ने मोदी जी पर भरोसा किया है और गुजरात में हम चुनाव जीत कर बाहर आए हैं पूरे प्रचार के दोरान हर बार प्रचार का स्तर नीचे ले जाने का प्रयास हुआ अलग अलग प्रकार की जो लोक भूग्यन नहीं है इस प्रकार के सब्दों का प्रयोग भी हुआ अलग अलग प्रकार से जाती वाद को भढ़काने का भी प्रयास हुआ मगर मोदी जी ने जो politics of performance की शुरुवात की है विकास की यात्रा की जो शुरुवात की है गुजरात की जनता ने इसमें अपना भरोसा जताते हुए फीस एक बार भारतिय जनता पार्टी को सरकार बनाने का मौका दिया है हिमाचल के अंडर बहुत बड़े अंतर से हम जीते हैं जहां तक हिमाचल का सवाल है 2012 में हमें 38.47% मिले थे और इस बार 48.50% मतलब 10% की बढ़ोतरी हुई है हिमाचल की जनता ने मोदी जी का जो हिमाचल के साथ रिष्टा है उसको फिर से एक बार प्रूष्ट किया है उसको उन्होंने फिर से एक बार ताजा करते हुए प्रदान मंत्री जी के नेत्रुतव में अपनी स्रद्धा जताई है और हिमाचल नरेंद्र मोदी जी की विका संतोस का विशह है जहां तक रादनीतिक नतीजों का सवाल है NDA की सरकार बनने के बाद कैंडर में भारतिय जनता पार्टी की सरकार बनने के बाद देश में जितने चुना हुए लगातार BJP ने अपनी स्थीती को बहतर किया है अपने जन समर्थन को बड़ा आया है 2014 के पहले पूरे देश बर में भारतिय जनता पार्टी की 5 सरकारे थी और एक सरकार में हम साजीदार थे आज ये दोनों राज्यों के परिणा माने के बाद भारतिय जनता पार्टी की 14 सरकारे हैं जहां भारतिय जनता पार्टी के मुख्यमंत्री है और पांच सरकारे ऐसी है जो NDA की है जिसमें हम इसेदार है तो कुल मिलाकर देश के 19 राज्यों में मोदी जी के नित्रूतों में सरकार बनी है मोदी जी के नित्रूतों में केंद्रकी जो सरकार बनी लगबग लगबग किसान घरीब पिछड़ा दलीद आदिवासी महिला और गाव के उत्थान के लिए 106 से ज्यादा योजनाय लेकर मोदी सरकार आई है और उसी का परिणाम है के सारी योदनाय नीचे तक परकोलेट होकर एक प्रचंड जन समर्थन में कन्वर्ट हुई है देश का अर्थतंत्रा बहुत तेजी से बढ़ रहा है दुनिया भर के जितने भी रेटिंग देने वाली संस्थाए है उसको सटिफाइड कर चुकी है और एक विकास स्यात्रा जो मोदी जी के नित्रुत में चल रही है इसको जहां जहां चुनावाया जन समर्थन मिला है आने वाले दिनों में और चार राज्यों के चुनावाने हैं तिपुरा, मेगालय, मिजोरम और करनाटक मुझे पूरा भरोसा है कि मोदी जी के नित्रुत में ए चारो राज्यों में जहां जहां भारतिय जनता पार्टी लड़ेगी या हम सहयोगियों के साथ लड़ेंगे वहाँ पर भारतिय जनता पार्टी की निश्चित जीत होगी और भारतिय जनता पार्टी का कारेकरता ए चारो राज्यों में सरकार बनाने के लिए कटिबद है, संकल पवान है मोदी जी के नित्रुत में 2019 का चुनाव जम हम लड़ने जाएंगे तब पुरे देश भर के अंदर इस जन्ट समर्थन हमें एक बार फिर से प्राप्थ हुआ होगा 2014 से 2019 के बीच में वो हमारा होसला बढ़ाएगा और मोदी जीन ने जो लक्स रखा है 2022 का निव इंडिया की कलपना देश के युवाओ के सामने रखी है मुझे लगता है कि हम उसको सीद्ध कर पाएंगे और मैं फिर से एक बार मेरी बात समाप्त करने के पहले भारतिय जन्ता पार्टी के करोरों कारेकरता भारतिय जन्ता पार्टी के कई प्रमूख नेताओं ने इस चुनाव में अहर्णिस काम किया है दिन रात काम किया है बीना ठके काम किया है वो सभी का भारतिय जन्ता पार्टी के अध्यक से नाते रदय से धन्यवाद करता हूं हिमाचल और गुजरात की जनता का भी धन्यवाद करता हूँ और मैं आशा करता हूँ देश की जनता मोदी जी के नितूत में इसी तरह से भारती जनता पार्टी को अपना आसिरवाद देती रहेगी और ये आसिरवाद को हम विकास यात्रा में तब्दिल करकर देश को 2022 तक बहुत आगे बढ़ाने का और न्यू इंडिया की कल्पना को सच करने का विश्वास के साथ प्रयास करेंगे यही बात करकर मैं मेरी बात समाप्त करता हूँ